कमिलनाडू के कुनूर में चीफ आफ डिफेंस टाफ जनरल बिपिन रावत का हेलिकॉप्टर क्रैश हो गया इस दर्दनाग घटना में CDS बिपिन रावत और उनकी पतनी समित 13 लोगों की मौत हो गई लेकिन आपको बता दे कि जनरल बिपिन रावत ने हादसे से ठीक एक दिन पहले जो बयान दिया था वो अब घूब वाइरल हो रहा है इस बयान में उन्होंने कोरोना महमारी को एक जैविक हतियार बताया था चीन पर हमेशा से ये आरोप लगते आए हैं कि उसने कोरोना का इस्तिमाल जैविक हतियार के रूप में किया लेकिन चीन बार बार इस आरोप को नकारता गया आपको बता दे कि जनरल बिपिन रावत पहले भी चीन की असलियत को दुनिया के सामने ला चुके हैं हाल ही में बिपिन रावत ने चीन को पाकिस्तान से भी बड़ा खत्रा बताया था भारत चीन सीमा पर चल रहे गती रोध पर भी बिपिन रावत ने कहा था कि चीन ने सोचा था कि थोड़ी सी ताकत दिखा कर वो L.A.C. पर मनमानी कर लेगा लेकिन भारत उत्तरी सीमाओं पर मजबूती से खड़ा रहा और हमने साबित कर दिया कि हम जुकेंगे नहीं आपको पता दे कि भारत और चीन के बीट जारी बॉर्डर विवात पर जनरल विपिन रावत के एक बयान से चीन में खलबली मच गई थी जनरल विपिन रावत ने चीन की ऐसी नस्दबाई थी जिससे वो बुरी तरह बॉखला गया था जनरल विपिन रावत के इस बयान से चीन अमन्चैन की दुहाई तक देने लग गया था दरसल हाल ही में चीफ अफ डिफेंस टाफ जनरल बिपिन रावत ने कहा था कि भारत के लिए सबसे बड़ा खत्रा चीन है भारत और चीन के बीच सीमा विवाद सुलजाने में विश्वास की कमी है और संदेह बढ़ता जा रहा है बस्विर कया था? भारत के इस बयान के बाद चीन टिल मिला गया और उसने फोरण सीडीएस विपिन रावत की बात का जवाब देते हुए तीखी प्रतिक्रिया दे दी चीनी रक्षा मंत्राले के प्रवक्ता कर्नल वू कियान ने CDS विपिन रावत के बयान को गैर जिम्मेदाराना और खतरनाक बताया है कर्नल वू कियान ने कहा कि हम इस बयान का पुर्जोर विरोध करते हैं और हमने भारतिय पक्ष को बात रखने का पूरा मौका दिया था उन्होंने आगे कहा कि भारत चीन सीमा मुद्दे को लेकर चीन का रवय्या पूरी तरह से साफ है चीन की सेना अपने देश की सुरक्षा के साथ किसी भी प्रकार का समझोता नहीं कर सकती हाला कि सीमा विवाद को लेकर तनाव घटाने की पूरी कोशिश की जा रही है चीन की तरफ से इस तरह के बयान से साफ जाहिर होता है कि चीन बातचीत से ही हर विवादित मुद्दे को सुलझाना चाहता है और चीन किसी भी तरह से भारत से दोबारा सेन ने गतिरोध नहीं चाहता क्योंकि एशिया में केवल भारत ही है जो चीन की आखों में आखे डाल कर उसे मूँ तोड़ जवाब देने की ताकत रखता है आपको बता दे कि इससे पहले भी CDS बिपिन रावच चीन की असलियत दुनिया के सामने ला चुके हैं उन्होंने कुछ समय पहले कहा था कि चीन की हरकतों को देखते हुए विवादित सीमा और समुदरी इलाकों में भारतिये सेनाओ को पूरे साल तैनात रहने की जरूरत है आपको बता दे कि भारत ने चीन के खिलाव जबरदस किलाबंदी कर ली है चपपे चपपे पर अत्याधुनिक हतियारों को लगा दिया गया है भारत ने चीनी सीमा से लगते हुए इलाकों में स्ट्रेटेजिक इंफ्रस्ट्रक्चर को भी जबरदस तरीके से मजबूत कर दिया है चीन लगातार इस कोशिश में है कि भारत के साथ जल्द से जल्द ये गतिरोध खत्म हो जाए क्योंकि भारत से टकराना उसको बहुत भारी पड़ सकता है